Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa. सबसे पहले आप मेरे स्क्रीन पे देख लीजिए, कल के दिन मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कि जब भी हम इस पे क्लिक करेंगे एंड यूज़र अगर अलाउ करता है अपने लोकेशन को शेयर करना, मुझे सिर्फ Latitude एंड then Longitude मिल रहा था, ठीक है। तो जब मुझे ये दो वैल्यू मिली तो आपको लगा होगा भाई इसका हम करेंगे क्या, तो मैंने आपको एक थर्ड पार्टी वेबसाइट दिखाया जहाँ पे हम रिवर्स जियो कोडिंग कर सकते हैं। उसका मतलब ये कि अगर आपके पास Latitude एंड then Longitude का एड्रेस होता है, बेसिकली वैल्यू है कोई भी आपके फ्रेंड्स का जो किसी दूसरी जगह पे रह रहा हो, तो उस Latitude एंड Longitude वैल्यू की मदद से आप उसका करंट एड्रेस जो है उसको फाइंड आउट कर सकते हो। लेकिन इसके लिए हम किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट पे जा रहे थे, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखते हो तो मैंने अपने इसी वेबसाइट पे ही जो भी यूज़र का Latitude एंड then जो ये Longitude होगा उसके बेस पे उसका जो एड्रेस है एंड कंप्लीट एड्रेस है, सेंटा क्रूज चेंबूर, क्या लिखा है ये, जोड़ रास्ता जोन पाँच मुंबई उपनगर, इस तरीके से बेसिकली यहाँ पे मुझे डेटा आ रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, लेट से अगर हम लंदन की बात करते हैं, मैं अगर अलाउ कर देता हूँ तो मुझे पूरा का पूरा डेटा इस तरीके से आ जाता है। देखो तो दुनिया में पूरे इस हमारे वर्ल्ड में लोग उस पर्टिकुलर पर्सन को कहीं पे भी रहने दो, उसकी वैल्यू अगर हमें मिल गई Latitude एंड Longitude की, तो हम उसका कंप्लीट एड्रेस फाइंड आउट कर सकते हैं। एंड वो कंप्लीट आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइस बिना किसी देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड यही एक पार्ट है जिसके थ्रू आप लाइक लाइव ट्रैकिंग भी कर सकते हो यूज़र का, वो कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, जो भी है। यहाँ पे अगर आप देखते हो, अगर इसको मैं रिफ्रेश करूँगा तो फिलहाल इसमें तो मैंने वो वाला पार्ट नहीं रखा है, बट वो आप देख सकते हो यहाँ पे चेंज हुआ तो यहाँ पे भी चेंज हो जाता है। एंड इसको हम वॉच मोड में भी रख सकते हैं कि ताकि यूज़र जहाँ जहाँ जा रहा है, जैसे जैसे उसका जो पोजीशन अपडेट हो रहा है ये भी अपडेट होता रहेगा। तो लाइव ट्रैकिंग हो गया ना, ठीक है। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैं अपने वी एस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ, ठीक है। एंड अगर आप देखते हो तो we have one button and then we have total three paragraphs. एक में User Location का डिटेल्स, बेसिकली वही Latitude Longitude, एक में नॉर्मल एड्रेस, एक में उसका पूरा कंप्लीट एड्रेस। एंड ये अलग अलग मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत ईजी है इसको गेट करना, एक को थोड़ा मुश्किल है गेट करना। तो वो टोटली अब आपके ऊपर है कि आपको क्या चाहिए, कस्टम चाहिए या रेडीमेड चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो हमें करना ये होगा कि हमें हमारे यूज़र का Latitude एंड then जो Longitude है उस, उस वैल्यू को हमें गेट करना है, जो कि मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था। तो मैं अब उस पर इतना समय ना लेके बहुत ईजिली एंड बहुत जल्दी से मैं एक काम करता हूँ। सबसे पहले मेरा ये जो पैराग्राफ है इसका मैं रेफरेंस ले लेता हूँ। So it's your show details, we have document, ठीक है। So we have a document dot, we have a query selector and it's a class, तो शो डिटेल्स। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड then इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। This is it. अब सबसे पहले जब भी आ, कोई इस जियो बटन पे क्लिक करेगा, राइट, एंड एक काम करते हैं, जियो बटन इस ऐसे नहीं ऐसे रख लेते हैं, तो हमारे इस बटन पे जब भी कोई क्लिक करेगा तो मुझे वो वैल्यू दिखाना है वहाँ पे। तो मैं डायरेक्टली जियो बटन लिख नहीं सकता। Again it's a document dot, we have a query selector Geo button dot now हम इसमें इवेंट ऐड करना चाहते हैं so we will use add event listener and मैं वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोड्स बहुत जल्द लेके आने वाला हूँ। तो गाइस प्लीज़ इस वीडियो को प्यार लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बहुत मोटिवेशन मिलती है, ठीक है। एल्स बहुत समय लग रहा है, बिलीव में वो 16 घंटे जो मैंने पिछली बार बनाया था ये 20 घंटे के ऊपर जाने वाला है, तो थोड़ा मेहनत ज़्यादा है। मैं चाहता हूँ आप अपना सपोर्ट बनाए रखिए, ठीक है। तो देख लीजिए ऐड इवेंट लिसनर में हमने एक तो इवेंट ऐड की कि हमें कौन सा इवेंट फायर करना है जब उस बंदे you know वो बटन के साथ इंटरेक्ट करेगा। तो मैंने बोला जब भी अगर कोई उस बटन को करता है क्लिक तो हम एक कॉल बैक फंक्शन पास करते हैं, राइट। आफ्टर क्लिक ये कॉल बैक फंक्शन कॉल होगा, जिसमें सबसे पहले तो हमें ये चेक करना है कि हाँ भाई डेटा बराबर है या नहीं, है ना। So it's a navigator dot geo location, अगर इसकी वैल्यू ओके है, बेसिकली ब्राउजर सपोर्ट करता है अगर, तो ही जाके हम क्या करते हैं navigator dot we have a geo location dot we have this get current position. कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था बहुत अच्छी तरीके से। नाउ ये जो गेट करंट पोजीशन ये जो फंक्शन है, again it takes two call back function. And हमें मालूम है कि कोई भी एक ऐसा फंक्शन जो एक दूसरे फंक्शन को एज एन आर्गूमेंट एक्सपेक्ट कर रहा है, बेसिकली एक्सेप्ट कर रहा है, देन वो आपका एक हायर ऑर्डर फंक्शन कहलाता है, ठीक है। सो, uh, मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये आपका पहला कॉल बैक फंक्शन होगा। एंड वो इसलिए अगर कुछ सक्सेस होता है तो, अगर डेटा मतलब सब सही है, यूज़र ने अलाउ कर दिया, हम उसका डेटा गेट I mean उसका लोकेशन हम एक्सेस अगर कर पा रहे हैं तो ये सक्सेस वाला चलेगा। यहाँ पे आप उसका पोजीशन ऐड कर सकते हो। एंड अगर लेट से यूज़र ने डिनाई पे क्लिक कर दिया तो तब भी तो मेरे पास कुछ तो होगा ना, कुछ तो मुझे डिस्प्ले करना पड़ेगा कि यूज़र ने मना कर दिया है, आपको लोकेशन नहीं दिखा सकते। तो उस केस के लिए let's go with error and ये जो मैंने शो डिटेल्स बताया है dot we have a text content, जिसमें हम कुछ नहीं करेंगे, ये एरर के अंदर we have one property called message मैं पास कर रहा हूँ। सो ये वाला जो एक पोजीशन रह गया है ये बहुत ईजिली हम गेट कर सकते हैं। एंड मैंने कल के वीडियो में ही आपको दिखाया था कि एक काम करता हूँ मैं अभी भी दिखा देता हूँ, एल्स आपको ऐसा ना लगे कि यार भाई आज का वीडियो तो बहुत फास्ट हो गया। फास्ट नहीं हुआ है क्योंकि ये बहुत ईजी है, ठीक है। सो कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। ऑल राइट, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ। तो अभी फ़िलहाल इसको मैं हटा रहा हूँ, मैं कंसोल पे चल रहा हूँ। मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो मुझसे पूछेगा क्या आपको अलाउ करना है। पहले तो मैं ब्लॉक कर देता हूँ तो मुझे यूज़र डिनाइड जियो लोकेशन, क्यों? क्योंकि मैंने ये कोड लिखा है, एरर डॉट मैसेज में मुझे वो आ गया। मैं फिर से इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ, मैं इस पर हिट कर रहा हूँ, मैं दिस टाइम अलाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो मैं अगर अलाउ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि मुझे कोऑर्डिनेट्स एंड then coords के अंदर we have this latitude and then longitude मुझे डेटा मिलता है इस तरीके से, ठीक है।
तो ये है आपके कॉर्ड्स के अंदर। सो, मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे मैं डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ, इट्स कॉन्स्ट। सो एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे <laughs> चलता हूँ, we have a position dot, we have a coords dot, we have a latitude. तो ये जो Latitude है मैं हटा रहा हूँ, मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। उसी तरीके से सिर्फ Latitude नहीं, वी हैव अ Longitude. तो इसको भी मैंने गेट की, मैं नहीं चाहता कि स्पेलिंग रॉन्ग हो, इसलिए मैं डायरेक्टली शॉर्टकट अप मैंने अपना लिया। This is it. So now we have latitude and then we have a longitude. अब हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले मैं एक काम कर सकता हूँ with the help of this particular, एक सेकेंड मेरे पास होगा उसका कोड, सिंपल है ये, हम ऑलरेडी देख चुके हैं, बहुत ही बेसिक। एंड that is कि जो पहले मैं एरर डॉट मैसेज अगर डिनाइड होता है तो, अगर सक्सेस होता है तो द Latitude इतना and longitude will be this. मैं ऑलरेडी उसको डिस्ट्रक्चर करके गेट कर चुका हूँ। अब मुझे यहाँ पे एक फंक्शन, एक API को कॉल करना होगा, जिसके चलते अगर Latitude एंड Longitude की वैल्यू मैं वहाँ पे पुट करता हूँ तो मुझे उसका वो करंट एड्रेस प्रोवाइड करेगा। वो मैं नहीं करूँगा, वो API की मदद से हो जाएगा। तो मैं गेट यूज़र करंट एड्रेस करके एक फंक्शन कॉल कर रहा हूँ, जिसमें मैं दो आर्गूमेंट पास करूँगा, जिसमें से सबसे पहला होगा मेरा Latitude, दूसरा वी हैव अ Longitude. ठीक है, तो ये मैंने एक फंक्शन क्रिएट की। अब मैं ऊपर जा रहा हूँ इस जगह पे, ठीक है, A P I to get user address, ठीक है, इस तरीके से मैंने ये कमेंट डाल दी। मैं यहाँ पे ये जो फंक्शन है, uh, ये जो भी फंक्शन है, इसको मैं इस तरीके से फैट एरो फंक्शन की मदद से क्रिएट कर रहा हूँ एंड कुछ वो इस तरीके से मेरा क्रिएट हो गया। ठीक है, तो अब अगर मैं यहाँ पे console dot log and then ये जो Latitude है, ठीक है, सिर्फ उसको मैं रखता हूँ, तो मेरा दिखाने का मतलब ये था कि अब देखना क्या होता है यहाँ पे, इसको मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ। मैं अगर इस पर क्लिक करूँगा तो पहले तो मुझे आई थिंक अलाउ करना है, मुझे एक डेटा आ रही है एंड आप देख सकते हो मुझे ये जो डेटा आने का रीज़न है मेरा, कहीं तो मैं कंसोल तो नहीं कर रहा, कंसोल मैं सिर्फ कर रहा हूँ तो इस जगह पे, मतलब डेटा मिलने के बाद मैंने ये जो फंक्शन को कॉल की है, वो फंक्शन मैंने जो यहाँ पे डिफाइन करी थी उसमें से जो भी मेरा पहला ये पैरामीटर था उसका डेटा मुझे यहाँ पे आ गया, मतलब मैं यहाँ तक आ चुका हूँ। अब इस फंक्शन के अंदर मुझे मेरे API को कॉल करना पड़ेगा। हे गाइस, तो आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने जो API की बात की थी वो है आपका open cage geo coding API। ठीक है, यहाँ पे करना बस क्या होगा, आपको आपको लॉगिन करना होगा ताकि आपको एक API की मिल सके। एंड बाय द वे मुझे इन्होंने स्पॉन्सर नहीं किया है, मुझे पता चला कि ये बहुत ईजी है एंड इसमें हम पर डे 2500 या 2000 समथिंग रिक्वेस्ट हिट कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा है। एंड इसमें आपको कोई क्रेडिट कार्ड कुछ ऐड करने की नीड नहीं है। तो मैंने बोला भाई ये तो फिर अच्छा है, राइट। तो या इस तरीके से है, आप यहाँ पे डेमो पे जा सकते हो जब आप डेमो पे जाओगे तो आपको यहाँ पे बताएगा क्या है कोड कैसा है। एंड uh, बहुत सारी जगह ट्यूटोरियल्स है and geo coding API he better रहेगा। यहाँ पे हम चलते sign up for your geo coding API, आप ये कर लीजिएगा। एंड uh, मेरे पास ऑलरेडी API है तो मैं ऑलरेडी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। बट यहाँ से मैंने गेट किए, डेमो पेज पे आप जाके देख सकते हो कैसे क्या होता है क्या नहीं होता है, ठीक है। बट एटलीस्ट आपको पता चल गया मैं इस API की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। तो uh, वो जो API है मैं आपको बताता हूँ। This is my API end point and this is my API key, ठीक है। So this is my API end point and this is my API key and I hope आप अपना खुद का API use करोगे, ठीक है, क्योंकि मेरा यूज़ मत कीजिएगा इसे, आप अपना खुद का करो, इतना तो आप कर सकते हो। कोई आपके लिए इतनी मेहनत करके वीडियो बना के सब कुछ आपको बता रहा है, लेकिन आप फिर भी उसी का ही सब कॉपी पेस्ट कर रहे हो, यार ये सही नहीं है ये। आप थोड़ी मेहनत करो, अपना खुद का की क्रिएट करना, उसी को ही यूज़ करना, ठीक है। एंड या इतना मेरा काम हो गया है। अब देखो मेरे पास आ, ये पार्ट है, मेरे पास ये पार्ट है, एंड जो एक फाइनल API होता है वो मैं आपको बताता हूँ, and that is your this part. मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखना। सो लेट ऑब्वियसली ये जो API है इसमें कहीं पे भी आप ये नहीं देख रहे कि Latitude एंड Longitude की वैल्यू मुझे ऐड करनी है एज ए पैरामीटर, ठीक है, एज ए परम्स भी आप कह सकते हो। तो uh, मैं यहाँ पे चलता हूँ, ध्यान से देखना। सो लेट क्वेरी ऐड कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, या it's a query. मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये जो मेरा डॉलर एंड then आपको यहाँ पे Longitude इस तरीके से देना है, this is it. तो आपके पास API का एंड पॉइंट है, आपके पास आपका API का की है, आपके पास आपका क्वेरी भी है। तो मेरे पास यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ मेरा जो एक्चुअल API जिसको हमें हिट करना है वो है ये। We have this API end point, ये तो नॉर्मल है, लाइक इसमें कुछ ऐसी बात थी नहीं। एंड then जब भी क्वेश्चन मार्क आता है it means it's the beginning of your query string, and then remaining जो भी आपको की वैल्यू पेयर में दिखाई दे रहे हैं वो आपके पैरामीटर्स है। Here we have a key, obviously हमें लगेगा। Then we have this basically जो एम परसेंट it means वो ज्वाइन कर रहे हैं, हम बेसिकली मल्टीपल पैरामीटर्स पास कर रहे हैं। So this is your Q equal to your query, basically हमारा ये देखो इस तरीके से हमें पास करना है Latitude एंड Longitude की वैल्यू। एंड then last में प्रीटी वन उन्होंने बोला लिखो ताकि अच्छे से दिखे, maybe, but I don't know, but ये API का यूआरएल है। अब कहने वाली बात ये है ना कि हमें अगर ये यूआरएल मिल गया तो अब हम इसको बहुत ईजिली हिट कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। देखो let's and obviously API जब भी हम हिट करेंगे तो वो प्रॉमिस रिटर्न करता है। तो इधर you can go with promises और you can go with async await, है ना। तो मैं एसिंक अवेट के साथ जाना चाहूँगा एंड सबसे पहले जो कंसोल डॉट एरर है उसको मैं टैकल कर लेता हूँ। सबसे पहले एरर टैकल कर लो। अब यहाँ पे सिंपल है, कॉन्स्ट जो भी रेस्पॉन्स मुझे आया होगा, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, जो भी रेस्पॉन्स मुझे आया होगा कहाँ से अवेट करना होगा, फ्रॉम फेच API, ठीक है। So it's a fetch and यहाँ पे अब आपको क्या कुछ नहीं करना, ये जो API का यूआरएल है वो ऐड कर देना है, नॉट की API URL।
दिस इज़ इट. तो मुझे जो डेटा मिला होगा वो in the form of guys मुझे जेसन मिल रहा है, तो मुझे उसको पार्स करना होगा, है ना, कन्वर्ट करना होगा इनटू ऑब्जेक्ट या array of an object, basically जो भी जिस फॉर्मेट में भी था वो। तो अवेट रेस्पॉन्स डॉट जेसन या दिस इज इट. अब मैं आपको ज़रूर ये जो डेटा है वो दिखा सकता हूँ एंड लेट्स सी मुझे इस डेटा में क्या मिल रहा है, ठीक है। मैंने अपना Latitude एंड Longitude तो डाल दी है, तो बेसिकली वो हम पहले गेट करें एंड देन उसको मैं इस एपीआई में ऐड कर रहा हूँ इस तरीके से विथ एपीआई की। कंट्रोल एस सेव। तो गाइस कंट्रोल एस सेव की मैंने इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे रखता हूँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ एंड मैं अलाउ पे क्लिक कर रहा हूँ। तो द मोमेंट मैंने ये अलाउ पे क्लिक की एंड बूम गाइस सी मुझे डेटा आ गया जिसमें वी हैव दिस लाइसेंस। एक चीज़ देखना है यहाँ पे वी हैव, uh, लाइसेंस है, रेट है, रिजल्ट्स है, okay we have a results and, uh, जिसमें से Latitude है, Longitude है, कंपोनेंट्स है हमारे पास, जिसमें अगर आप देखते हो तो we have a city, continent, country, country code. एक सेकेंड, आप देख सकते हो बहुत इजीली, uh, ये जो मेरा कंपोनेंट है इसके अंदर अगर आप चलते हो, uh, डैट इज देख लीजिए कंट्री दिखा रहा है, कंटिनेंट, मेरा सिटी दिखा रहा है, कंट्री दिखा रहा है, ये पोस्ट कोड, ये रोड का नाम नहीं पता चल रहा है एंड इस तरीके से बेसिकली मुझे डेटा आ गया। एंड यहाँ पे हैरान करने वाली बात एक ये है कि we have something called formatted road. And guys सबसे इंपॉर्टेंट ये देख लीजिए फॉर्मेटेड। मैंने आपको क्या था, एक सिंपल है, एक दूसरा थोड़ा सा हार्ड है। ये हार्ड वाला ये था आपको, अ, महाराष्ट्र स्टेट का कोड, स्टेट का डिस्ट्रिक्ट खुद से लिखना है। एल्स बाय डिफॉल्ट एक बना बनाया हमें मिलता है फॉर्मेटेड, जिसमें स्टेट का नाम, आपका वो सिटी, डिस्ट्रिक्ट, सिटी दोनों कह लीजिए, आपका वो zip code, postal code and आपका स्टेट वो आपको बता रहा है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे हमें डेटा मिल रहा होता है। तो अब it's totally up to you कि आपको कौन सा डेटा चाहिए। एंड जो ये डेटा मुझे मिला मैं बहुत ईजिली यहाँ पे एक्सेस कर सकता हूँ ना। जैसे ये मेरा फुल एड्रेस है, so it's a constant full address. आप यहाँ पे उसको गेट कर लीजिए, क्वेरी सिलेक्टर डाल दीजिए, हो गया ख़त्म। फुल एड्रेस जो था ये मेरा, मैंने यहाँ पे गेट कर ली। मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ उसको simple full address dot text content will be equal to आपका ये जो डेटा है एंड मेरे पास ऑलरेडी डेटा पड़ा हुआ है। तो मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, एक काम करता हूँ, मैं फिर से दिखाता हूँ, मैं जो दिखाना चाह रहा था आपको यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ हम किसके अंदर है, हम रिजल्ट्स के अंदर है जो कि एक एरे है। ध्यान से देखना, ये एक रिजल्ट्स है जो कि एक एरे है एंड एरे सिर्फ एक ही है। बेसिकली हमारे एरे का फर्स्ट इंडेक्स नंबर है वो data dot we have a results and यहाँ पे अगर मैं जीरो लिखता हूँ, ठीक है, सो दिस टाइम इतना सब कुछ नहीं आएगा, खाली मुझे रिजल्ट्स वाला डेटा आएगा। एंटर हिट कर रहा हूँ, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ एंड बूम गाइस अब सिर्फ मुझे ये रिजल्ट्स का डेटा आया। रिजल्ट्स के अंदर भी अगर मैं कंपोनेंट्स में जाऊंगा तो इन सारी चीज़ों को मैं गेट कर सकता हूँ। तो मैंने जैसे कि थोड़ी देर पहले मैंने इसी वीडियो में भी मैंने डिस्ट्रक्चर करके आपको दिखाया यहाँ पे, सेम मैं अब यहाँ पे डिस्ट्रक्चर करने जा रहा हूँ। And it's not a big deal destructure करना, सो that's why मैंने इस तरीके से उसको डिस्ट्रक्चर कर दी। मैंने आपको दिखाया data, we have a results, results में हमारा एक ही इंडेक्स था वो, एंड उसको गेट करने के लिए जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा हमें। एंड then components करके जो ऑब्जेक्ट है उसके अंदर ये सारे डेटा हमें मिलता है। तो मुझे अब क्या करना है, इस पर्टिकुलर फुल एड्रेस में मुझे इस डेटा को जैसे मैंने यहाँ पे Latitude एंड Longitude दिखाई उसी तरीके से दिखाना है, सिंपल है ना। तो it's not a big deal again, copy and यहाँ पे मैं करता हूँ पेस्ट। तो आप देख सकते हो फुल एड्रेस में टेक्स्ट का कंटेंट होगा, user address will be city, post code, state and then country. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं इसको एंटर हिट करता हूँ, अलाउ पे क्लिक करता हूँ, तो मुझे अब यहाँ पे भी डेटा आएगा, सिर्फ वहाँ पे डेटा नहीं, मुझे यहाँ पे भी डेटा आएगा, ठीक है। एंड फॉर सम रीज़न मुझे वहाँ पे डेटा नहीं आया, क्यों? Is it a full address? या it's a full address. Full address यहाँ पे भी सब बराबर है, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ एक बार। एंड लगे हाथ ये जो मेरा फॉर्मेटेड एड्रेस है इसको भी मैं गेट कर लेता हूँ एंड उसको भी मैं अपडेट कर देता हूँ। We have a document dot, we have a query selector, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे डॉट एंड then paste कर देता हूँ। एंड सेम वो फॉर्मेटेड एड्रेस पे भी कुछ नहीं करना, खाली जो मुझे इतनी मेहनत करनी पड़ रही थी उसके बदले मैं data dot results and directly उसका कंपोनेंट्स नहीं, फॉर्मेटेड डेटा हमें मिल रहा होता है, ठीक है। बस हो गया मेरा काम। इसको मैंने हार्ड रिफ्रेश कर दी, यहाँ पे मैं चलता हूँ, अलाउ पे मैं क्लिक करता हूँ, तो पहले तो ये डेटा मुझे आएगा एंड बूम गाइस सी मुझे मेरा अपना एक्चुअल एड्रेस यहाँ पे आ गया। बाय द वे ये जो पिन कोड है वो थोड़ा सा रॉन्ग है <laughs> you know, but जो भी हो, पुणे में मैं रहता हूँ, महाराष्ट्र, इंडिया। एंड ये, एंड इफ़ यू वांट आप दूसरे भी मोर टूल्स में वी हैव अ सेंसर्स, आप दूसरे जगह पे भी जाके उसका ऐड ऐड कर सकते हो। लेट्स से मैं मुंबई का करता हूँ एंड दिस टाइम मैं अलाउ करता हूँ, तो अब मुझे पूरा मुंबई का एड्रेस आ जाएगा यहाँ पे, समझ रहे हो। तो बेसिकली आपका जो भी Latitude Longitude रहेगा उसके बेस पे आपका यहाँ पे डेटा आने वाला है। एंड कितनी ईजिली मैंने आपको दिखाया कि अब हम बिल्कुल फ्री में Latitude एंड Longitude का तो पता लगा सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ वंस वो वैल्यू हमें मिल जाता है देन कैसे हम उसको किसी और एपीआई में इंक्लूड करके हम उनका पूरा डेटा फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अब मुझे बेसिकली इस वेबसाइट पे जाने की नीड नहीं है ना, ये वाले वेबसाइट पे जहाँ पे मैं कल का इफ़ यू रिमेंबर, ये इस वेबसाइट पे मुझे जाने की नीड ही नहीं है। जब मैं कन्वर्ट क्लिक करके मुझे यहाँ पे जो डेटा मिल रहा है, आप सेम ये कोड है जो है यहाँ पे बना सकते हो, है ना। इट जस्ट मैंने बेसिक रखा है, आप मैंने आप जैसे कि आपको दिखाया वर्ल्ड बेस्ट CSS कोर्स में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, इसको एक बार चेक करो, इस वीडियो को आप देखो, बेसिक भी आप देख लो तो भी आप इससे तो कहीं बेटर डिज़ाइन अपना खुद का बना लोगे एंड इसको बहुत औसम तरीके से आप दिखा सकते हो।
या गाइस दिस इज इट आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। गाइस वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड uh, मैं तो इतना चाहूँगा दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत जल्द JavaScript world best JavaScript course आने वाला है। तो प्लीज़ इस वीडियो को प्यार दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको कल के वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.